करीब दो साल बाद पाकिस्तान एक बार फिर से बौखला गया है और अपनी उसी पुरानी हरकत पर उतराया है उसकी ये बौखलाहट इस कदर बढ़ गए कि वो रात भर बॉर्डर से सटे इलाकों में फाइरिंग करता रहा पाकिस्तान के इस हरकत का हिंदुस्तान ने कगड़ा जवाब दिया है ऐसा जवाब जिसे पाकिस्तान अब अपने सपने में भी नहीं भूल पाएगा दिवाली से पहले ही हिंदुस्तान ने पाकिस्तान का दिवाला निकाल दिया दरसल 26 अफ्टूबर को देर रात अचानक से पाकिस्तान की तरफ से जम्मू के अर्निया और सुचेतगर सेक्टर में सीस फायर का उलंगन किया गया जहां इंटरनेशनल बॉर्डर पर रात करीब आठ बजे पाकिस्तानी रेंजर्स ने अचानक गोली बारी शुरू कर दी क्योंकि करीब दो साल बाद पाकिस्तान की तरफ से इस प्रकार से फायरिंग की गई है हाला कि पाकिस्तान की इस हरकत का हिंदुस्तान ने उसे मुह तोड जवाब दिया है जानकारे की मुताबिक गुरुवार रात करीब आठ बजे पाकिस्तान की तरफ से एकदम से बेसफ की पोस्टों को निशाना बना कर फाइरिंग शुरू कर दी गई चिनाज, विक्रम, जाबुबाल इलाके में फाइरिंग की गई पहले तो कुछ देर तक बेसफ की तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया लेकिन जब पाकिस्तान की तरफ से फाइरिंग तेज हो गई तो बेसफ ने उसे तगड़ा जवाब दिया पाकिस्तान की तरफ से बॉर्डर से सटे इलाकों में की गई फाइरिंग के बाद के कई वीडियो भी सामने आये हैं जहां दीवारों पर गोलियों के निशान मोर्टार पड़े हुए मिले इससे घरों की दिवारे तक ढगए गई गोली बारे के बीच स्थानी लोगों को रात भर बंकर में रखा गया अरनिया सेक्टर में रहने वाले लोगों ने बताया है कि कैसे सी स्वायर उलंगन के दौरान ये बंकर उनकी जिंदगी बचाने का काम करते हैं स्क्रीन पर नजर आ रही इस महिला का नाम एक्ता है जिनका घर आरिस्पुरा के अरनिया में है जो पाकिस्तान की गोली बारी में बुरी तरह से छतिग्रस्त हो गया है उन्होंने रात की आप भीती बताई कैसे अचानक से गोली बारी शुरू हो गई पहले चोटी चोटी हो रहे थी फाइरिंग जब बड़ा गोला पड़ा सबसे पहले इदर हमारे गर पे पड़ा यहां उसके लुक्सान हुए यहां उसी से हुआ यह लगवक कितने बज़े यहां जे कोई आठ वज़े के करीब हुआ पौने आठ वज़े स्टार्ट वबा था आठ वज़े के करीब पड़ा गोला आपको लग रहा था कि यहां गिर जाएगा तो आप अंदर थे सारे नहीं कोई मालक की दिया से हम अंदर चले गए मेरे को नहीं पता था जी होना है कि यह नहीं होना मैं अंदर चले गए थी अपने रूम में जब रूम में गए तो इकनी तरह में गोला पड़ गए इदर आप मलब यहीं पर थे खिचन में थे ने ने मैं इस रूम में बैठ हुई थी देखिए कैसे पाकिस्तान की तरफ से की गई गोली बारी की आवाजे सुनाई पड़ रही है रात भर बॉडर से सटे गाउं में रहने वाले लोगों के बीच दहशत देखनुक मिली अरनिया में सीमा वरती गाउं बुले चक के सरपंच देव राज चौधरी ने बताया है कि करीब 6 साल बाद पाकिस्तान की ओर से बीती रात उनके गाउं को निशाना बनाये गया हलाकि गनीमत ये रही कि कोई इस गोली बारी में घायल नहीं हुआ हलाकि उनका मकान बुरी तरहे से छतिग्रस्त हो गया एक ये महज पाकिस्तान की ओर से कहीं डाई किलोमेटर है तो कहीं तीन किलोमेटर की दूरी पे है और अक्सर यहां पर ये जो गव है ये काफी यहां के लोग जो हैं आर्मी एक्समेन हैं फोजी हैं देलेर हैं ऐसा कुछ नहीं है लेकर जिस परिवार के के साथ बैठा हुआ था किचन के साथ लगा हुआ कमरा है यहां जी शेल गिरा है और कफी नुक्सान हुआ वही जब सुभा हुई तो खेतों में पड़े कई सारे मोटार मिले जो पाकिस्तान की नापाक हरकत के सबूत पेश कर रहे थे भारी गोली बारी के चलते बेसप ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है पुलिस ने लोगों को घरों में रहने और विजली बंद रखने को कहा है वैसे करीब दो से तीन साल के बाद पाकिस्तान की तरफ से सीस्पायर का उलंगन की कोई बारदात सामने आई है लेकिन अब एक बार फिर पाकिस्तान अपनी उसी हरकत पर उतर आया है कहा जा रहा है कि माहौल खराब करने की इरादे से पाकिस्तान की तरफ से ऐसी हरकत की जा रही है लेकिन भारती जवान भी डटे हुए हैं और पाकिस्तान की हरक हरकत पर उन्हें कभी न भूल पाने वाला जवाब दे रहे हैं